मेरा हो मन स्वदेशी मेरा हो तन स्वदेशी मर जाओ तो भी मेरा हो वे कफन स्वदेशी टूथ ब्रश मत करो, खर्चा बचेगा हम आजकर टूथ पेस्ट करते हैं कॉलगेट, क्लोजप, पेपसिदेट, सिभाका, फॉरेंस ये बड़े महंगे हैं तीस रुपय का सो ग्राम तीन सो रुपय किलो हुआ कि नहीं गाय का घी दो सो रुपय किलो टूथ पेस्ट तीन सो रुपय किलो क्या मूर्ख लोग हैं इस देश के पढ़े लिखे सुपर इडियेट वो क्या करते हैं 200 रुपई की लोग गाय का घी नहीं खाते और 300 रुपई की लोग का पेस्ट रगड के दाटों पे थूखते हैं वो कहते हैं हम बड़े स्मार्ट हैं मैं उनसे कहता हूँ और स्मार्ट बनो क्या करें क्या करें यह 300 रुपई किलो का पेस्ट इसको थूखते क्यों इसी को रोटी पर लगा लगा के खालो गाई के गी से तो महंगा है कितना फल तू खर्चा कर रहा है 300 रुपई किलो का पेस्ट मैंने एक दिन हिसाब निकाला था एक आदमी रोट जो ब्रश करता है न सबेरे का तो एक बार के ब्रश में बेड़ से 2 ग्राम टूथ पेस्ट इस्तेमाल होता है अगर वो आदमी 60 साल तक अपनी जिन्दगी के 60 साल तक ब्रश करता रहे तो एक आदमी का टूथ पेस्ट का खर्चा 1,40,000 रुपई आता है 60 साल तक एक पेस्ट आता है 100 ग्राम 30 रुपई का जिन्दगी में वो जितने पेस्ट इस्तेमाल करेगा 60 साल में उसका हिसाब जोड़ा 1,40,000 के आसपास खर्चा क्या फालतू खर्चा है बंद करो ये इसकी कोई ज़रूरत नहीं है ब्रश को पेस्ट लगा के लगणने की कोई ज़रूरत नहीं है फोकट का काम करो दातुन करो दातुन नीम की दातुन बबूल की दातुन पाकड की दातुन करंच की दातुन अमरूद की भी दातुन होती है आम की भी दातुन होती है बबूल की दातुन बारे तरे के पेड़ हैं उनकी दातुन करो tax free, cost free side effect कुछ नहीं है expiry date कुछ नहीं है फोगट में मिलती है के नहीं एक एक दातुन तोड़ लो और दातुन तोड़ के साथ दिन तक चलाओ उसको मैं तो एक दातुन साथ दिन कर लेता हूं कैसे दातुन किया चबाया, आगे का हिस्सा काट दिया हुआ, एक IIT का लड़का मुझे पूचता है, बहुत इंटेलिजेंट होते है IIT वाले में भाशन दे रहा था हूं क्या मूर्खता की काम करते हैं एक दात उनको साथ दिन करते हैं मैंने का भाई, तू ये बता, एक टूथ ब्रश को कितने दिन करता है उसने का, मैं तो साल भर तक करता हूं मैंने का, तू महामूर्ख है मैं तो साथ दिन में बदल देता हूं तू साल भर एकी ब्रश को रगड़ता रहते है बन करो ये ब्रश और ये ब्रश की मुश्किल पता है क्या है तूथ ब्रश होता है ना प्लास्टिक के उसमें ब्रसल्स होते हैं उनको जब हम रगड़ते हैं तो मसूडों पर उसका घर्शन होता है मसूडे सब छिल जाते हैं कमजोर हो जाते हैं जिनके मसूडे कमजोर होते हैं उनके दात कमजोर हो जाते हैं जिनके दात कमजोर हैं उनकी जिन्दगी में कोई आनंद नहीं है दूसरी समस्या क्या है कभी भी आप देखना टूथ ब्रश होता है ना उसमें जहां ब्रसल्स लगे रहते हैं ना वहां पीला पीला सफिद सफिद कच्रा जमा हो जाता है उस पे हजारों वाइरस आकर जिन्दा बैठते हैं और रोज आप अपने मुँ में डाल के क्या खतरना काम कर रहे हो बंद करो अच्छा नहीं है और एक बात बता हूँ यह जो टूथ पेस्ट है ना टूथ पेस्ट जिसको आप घिसते हो इसमें जाग बहुत बनता है मालूम है जाग तो वाशिंग पाउडर में भी बनता है कभी-कभी मैं लोगों से कहता हूँ आप कॉलिगेट क्यों करते हैं तो कहते हैं इसमें जाग बहुत बनता है तो जाग तो शेविंग क्रीम में भी बनता है shaving cream क्यों नहीं रखड़ते अब मैं असली बात बताता हूँ जिस वस्तू से shaving cream में और washing powder में जाग बनता है वही वस्तू toothpaste में मिलाई जाती है उसको कहते है sodium laurel sulfate और ये ऐसा खतरना chemical है जो cancer कर देता है अब मैं आपको एक सचा ही बताता हूँ अमेरिका देश में यूरोप के देशों में toothpaste जब बजार में बेचा जाता है तो उस पर चेतावनी लिखी रहती है और उसमें कहा जाता है सावधान toothpaste करने से cancer होता है अंग्रेजी में लिखते हैं it is cancerous carcinogenic और अमेरिका यूरोप के toothpaste पे क्या क्या लिखते हैं अंग्रेजी में लिखते हैं फिर अमेरिका और यूरोप के toothpaste पे लिखते हैं इन केस ऑफ एक्सिडेंटल इंजेशन प्लीज कॉंटेक्ट इमीडियेटल पॉईजन कंट्रोल सेंटर माने गलती से पेस्ट अगर कर लिया बच्चे ने तो हॉस्पिटल लेके जाना उसको जहर है क्या जहर है उसमें एक केमिकल जिसका नाम है सोडियम लॉरेल सल्फेट ये केमिकल एक बूद अगर आपकी जीप पर गिरा दें तो जीप पर ही कैंसर हो जाता है मत करो आप ये बेकार है तो दात कैसे साफ करें दातुन से दातुन है ना पिपरिया में तो बहुत है मैं अभी रास्ते में आया इतने नीम के पेड़ है कि दातुन ही दातुन है यहा तो आपको तो कोई कमी नहीं तो दातुन करो दातुन ना मिले तो दंत मंजन करो दंत मंजन भी फोकट वाला करो खर्चा नहीं करना फोकट वाला दंत मंजन घर में रसोई है वहाँ पे हल्दी है ले लो थोड़ी सी हल्दी और सरसों का तेल है वो भी डाल दो उसमें और थोड़ा सा नमक तीनों को मिलाओ दाथ पे गिसो सबसे अच्छा दंत मन जाए और एक दूसरा पताता हूँ गाय है गाय उसका गोबर है गोबर को जला दो कैसे जलेगा पहले सुखाओ उसको छोटे कंडे बनाओ फिर जला दो तो राक निकलेगी उस राक में थोड़ा नमक मिलाओ थोड़ी फिटकरी मिलाओ और उसको दाथ पर गिसो उससे अच्छा दंत मन जन दुनिया में नहीं और एक तरीका बताता हूँ नीबू है ना नीबू हम सबजी में निचोड़ते हैं अब छिलका बच गया इसको फेकना नहीं छिलके को उलट दो अंदर का हिस्सा बाहर निकाल दो उस पे नमक रिकड़के ऐसे से दाथों पे गिसो दाथ एक दम साफ उसका पत्ता तोड़ लो आम के पेड़ के पत्ते को चबाओ थोड़ी दे चबाने के बाद वो चटनी जैसा होगा लुकदी बनेगी उसको दाथों पे रगड़ दो दाथ एक दम किट किट करने लगते हैं एक दम साफ यह सब फोकट का इलाज है है कि ने और नहीं तो कोई खरीदना है तो दंतमंजन खरीद लो बजार में बहुत मिलते हैं लाल दंतमंजन, काला दंतमंजन वीको बज़ दंती अब तो स्वामी जी का भी दंतमंजन आता है दिव्योग दंतमंजन वो ही ले लो आप वो लेओगे तो आपका पैसा कम स्वामी जी के ट्रस्ट में जाएगा उसी से हम ये सब काम कर रहे हैं तो यहां तो दातुन करो नहीं तो दंतमंजन टूथपेस्ट बंद टूथब्रश बंद अब एक जानकारी और देता हूं आपको यह जो टूथपेस्ट होते हैं ना कॉलगेट, क्लोजप, पेपसुडेंट, सिवाका यह जादातर टूथपेस्ट बनते हैं मरे हुए जानवरों की हड्डियों से हमारे देश में हजारों कतल खाने चलते हैं वहाँ गाए बेल भैस को काटते हैं उनका मास बजार में बिखता है उन जानवरों की हड्डियों को टूथपेस्ट बनाने वाली कमपनिया खरीदते हैं हड्डियों को धूप में सुखाते हैं बोन क्रेशर में डालकर पाउडर बनाते हैं फिर उसी से पेस्ट बनता है फिर उसी को हम मुँ में लगाते हैं रोज सबेरे ही सबेरे और जिस दिन उपवास होता है तो जरूर भगवान की पूजा करते हैं सबेरे सबेरे हड्डियों का चूरा मुँ में लगाते हैं अभी कैसे प्रसंद होंगे भगवान बताओ बंद कर दो ये सब अच्छा ने ठीक है तो बहुत पैसा देश का बचेगा मैंने एक दिन हिसाब निकाला कि पेस्ट बंद कर दें ब्रश बंद कर दें जो पैसे बचेंगे अगर उतने से ही दातुन खरीदने लगें पचास पैसे की एक दातुन तो तीस लाख लोगों को दातुन बेचने का रोजगार मिल जाएगा इस देश आप कभी बंबई जाना बंबई बंबई के सब रेलवे स्टेशन में दातुन बिकता है एक रुपए का दो दो रुपए का तीन ये बंबई में हो सकता है तो पिपरिया में भी हो सकता है अब बस करना ये पड़ेगा कि दातुन करनी है तो नीम का पेड लगाओ बबूल का पेड लगाओ दातुन तभी मिलेगी ना तो पेड भी लगाओ हर साल कम से कम एक हैं आपका जनम दिन आता है ना उस दिन एक पेड लगाओ